हthem सिंग पाठले कैसे प्रोक्राशिशनीचन की हैबिट से छूटकारा पाया जा सकता है यदि आप लो है विल्यू टास्ट को प्रोक्राश्टिनेयर करके हाई विल्यू टास्क को पहले परफॉर्म करते हैं इसका मतलब आपने एक बहुत ही अच्छी habit डिवलप कर लिया है परन्तु न तो आप low value task को perform कर रहे हैं और नहीं high value task को perform कर रहे हैं और आप प्रती दिन ये delay करते जा रहे हैं action लेने में delay करते जा रहे हैं और आप सोच रहे हैं कि मैं इस काम को कल से करूँगा परसो से करूँगा एक सब्ता के बाद शुरू करूँगा दो सब्ता के बाद शुरू करूँगा तो दोस्तों मान लीजिए समझ लिएजिए कि आपने procrastination की habit डिवलप कर लिया है एक्षन डिले करने की habit डिवलप कर लिया है इस habit से आप कैसे छुटकारा पा सकते हैं पहली चीज अपने दिन की सुरुवार अपने most important task के साथ कीजिए मैं repeat कर रहा हूँ अपने दिन की सुरुवार अपने most important task के साथ कीजिए वह task जो आपकी life में बहुत ही माइने रखता है वह task जो आपकी goal diary में सबसे उपर है दूसरी चीज इस काम को प्रती दिन तब तक कीजिए जब तक की वह आपकी habit नहीं बन जाती है तिसरी चीज discipline way में इस काम को कीजिए चौती चीज एक affirmation बनाएए कि मैं प्रती दिन यह काम को इमानदारी से कर रहा हूँ या repeat कीजिए मैं प्रती दिन यह काम को इमानदारी से repeat कर रहा हूँ और पांचवी चीज reward yourself आप अपने आपको reward दीजिए जब भी आपने छोटा सा task complete किया आप अपने आपको appreciate कीजिए आप अपने आपको reward दीजिए कोई भी छोटा gift आप अपने आपको दे सकते हैं यदि आप ये पांच चीजों को follow करते हैं तो मैं अपने भरोसे के साथ confidence के साथ यह कर सकता हूँ कि आप procrastination की habit से बहुत ही चल्दी छुटकारा पा सकते हैं यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो बहुत अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों और फेमिली मेंबर्स के साथ में जरूर सियर करें मेरे चैनल को subscribe करें बेल आइकान प्रेस करें ताकि आपको आने वाले वीडियो के बारे में आसानी से पता सकता है Thank you very much for listening